Hello everyone, welcome to the new video from Studybuzz और मैं हूं अनुभव गुप्ता। तो यार आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है 2024 कैट एस्पिरेंट्स के बारे में, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि आप कैट 2024 के लिए कैसे प्रिपेयर कर सकते हो, क्या स्टडी प्लान आपको फॉलो करना चाहिए जिसके बेसिस पे आप 99 परसेंटाइल तक भी अचीव कर सकते हो। इसके लिए सारी ही डिस्कशन हम करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स हम स्टार्ट करें, I would like to request to please channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो, वहां पे आपको CAT MBA के बॉक्स एंड वीडियोस मिलते हैं। और आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो सकते हो, हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है Studybuzz अंडरस्कोर एजुकेशन। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें सबसे पहले एग्जाम्स की, मैक्सिमम बच्चे जो होते हैं वो कैट के बारे में ही जानते होते हैं, क्योंकि कैट से आप आईआईएम्स के लिए और बहुत सारे कॉलेजेस के लिए एलिजिबल हो जाते हो। लेकिन आपका टारगेट सिर्फ कैट एग्जाम नहीं होना चाहिए। Although CAT exam most important exam है, लेकिन आप और भी कई सारे एग्जाम्स हैं जिनसे आप टॉप कॉलेजेस में एंटर कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे कॉलेजेस ऐसे हैं जो कैट और जैट दोनों लेते हैं। अगर कैट में परफॉर्मेंस अच्छी नहीं हुई तो आप जैट में भी अप्लाई कर सकते हो, और जैट का टॉप कॉलेज वैसे भी एक्सेलराई के लिए भी आप इससे एलिजिबल हो जाओगे। आप एनमैट के थ्रू नारसी बोंजी और भी कई सारे कॉलेजेस अप्लाई कर सकते हो। स्नैप के through S I B M, S C H M R D और सिम्बायोसिस के और कॉलेजेस कर सकते हो। सी मैट के थ्रू आप top colleges like J B I M S को भी आप टारगेट कर सकते हो। एक्स जी एम टी के थ्रू आप X I M B, S R C C, G B O को आप टारगेट कर सकते हो। सी ई टी के थ्रू आप जे बी I am S और बहुत सारे कॉलेजेस महाराष्ट्र के टारगेट कर सकते हो। एंड टिस यानी कि सी यू ई टी पी जी के थ्रू आप टिस को और भी बहुत सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज को टारगेट कर सकते हो। तो जो आपका एम होना चाहिए वो सिर्फ कैट एग्जाम नहीं होना चाहिए, आपको मैक्सिमम एग्जाम्स के लिए अपीयर होना चाहिए, जिससे कि भाई आपके चांसेस एडमिशन के डाइवर्स हो जाए, बहुत सारे ऑप्शंस आपके सामने ओपन हो। अगर फ्रेंड्स हम सबसे पहले बात करें कैट एग्जाम के पैटर्न की, तो अगर आप न्यू स्टार्टर हो, बिगिनर हो, तो आपको ये जानने की जरूरत है कि भाई कैट में तीन चीजें ही पूछी जाती हैं। पहला होता है वी ए आर सी सेक्शन, जिसके अंदर 40 मिनट्स का सेक्शन होता है, स्किप नहीं कर सकते, 24 क्वेश्चंस आते हैं। दूसरा होता है LRDI का सेक्शन, जिसमें 40 मिनट्स का होता है और 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लगभग आप मान सकते हो 5 सेट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलते हैं। उसके बाद होता है Quants का, जिसके अंदर आपको 22 क्वेश्चन देखने के लिए मिलते हैं और 40 मिनट्स, किसी को भी आप स्किप नहीं कर सकते, और 120 मिनट के अंदर आपको 66 क्वेश्चंस टोटल आपको यहाँ पे दिए जाते हैं और टाइम पर जो क्वेश्चन होता है ऑलमोस्ट 2 मिनट्स के आसपास है। लेकिन क्या ये हमें 66 के 66 क्वेश्चंस करने हैं? तो इसका आंसर है कंप्लीटली नो। 66 क्वेश्चंस आपको नहीं करने होते। क्यों? बिकॉज अगर हम लास्ट कुछ ईयर का ट्रेंड देखें, फॉर एग्जांपल 2023 का ही ट्रेंड देखें, तो यानी कि 86 क्वेश्चन, 86 मार्क्स पे ही, यानी कि अगर आपने लगभग 30 क्वेश्चंस के आसपास ही सही कर दिए 66 में से, या 29 क्वेश्चंस ही आपने कर दिए, तो आपकी 99.5 परसेंटाइल आ जाएगी। अगर आपने 78 मार्क्स पे आपकी 99 परसेंटाइल आ जाएगी, 68 मार्क्स पे आपकी 98, 95 परसेंटाइल आपके 55 मार्क्स पे आ जाएगी। 95 परसेंटाइल के ऊपर आपको बहुत सारे आईएम्स की कॉल आने लग जाती है, depending on the diversity factor कौन कौन से कॉलेजेस हैं वो आने लग जाती है। तो यानी कि इनफैक्ट अगर आप सिर्फ 50% मार्क्स भी स्कोर कर लेते हो आउट ऑफ 198 तो आप 99.5 परसेंटाइल के अंदर आप आ जाओगे। और ओवर दी लास्ट 5-6 इयर्स यही ट्रेंड देखा गया है, जैसे 300 मार्क्स में से 167 थे, 300 में से 168 थे, फिर 228 में से 115 हो गई, तो यानी कि अराउंड 50% मार्क्स पे ही 99.5 परसेंटाइल कैट के अंदर आ जाती है। तो आप देख सकते हो कि भाई जैसे कि 29 क्वेश्चंस पे आपकी 99.5 थी, 26 क्वेश्चंस पे 99 थी, 23 क्वेश्चंस पे 98 थी, 18 क्वेश्चंस पे आपकी 95 परसेंटाइल, 66 क्वेश्चंस में से सिर्फ 18 क्वेश्चंस करने पे आपकी 95 परसेंटाइल तक भी आ सकती है। अगर फ्रेंड्स हम बात करें सिलेबस क्या है, तो क्वांट के अंदर बेसिकली पांच मॉड्यूल्स के अंदर सिलेबस डिवाइडेड है। पहला है अरिथमेटिक, जिसमें टॉपिक्स होते हैं speed maths, time work, pipes and cisterns, averages, percentages जैसे टॉपिक्स होते हैं। दूसरा होता है नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम के अंदर आपके concept, fraction, HCM, LCM, divisibility rule, unit, digit, last two digit, surd, indices जैसे टॉपिक्स होते हैं। फिर तीसरा है ज्योमेट्री, बहुत इंपॉर्टेंट, जिसमें basics, triangle, circles, quadrilaterals, polygons, coordinate geometry जैसे टॉपिक होते हैं। फिर आता है एल्जेब्रा, जिसके अंदर algebraic identities, linear equations, quadratic equations, higher order equations, concepts of roots type के क्वेश्चन होते हैं। और मॉडर्न मैथ्स, मॉडर्न मैथ्स जिसमें set theory, Venn diagram, sequence series, AP, GP, बहुत इंपॉर्टेंट, परम्यूटेशन, कॉम्बिनेशन और प्रोबेबिलिटी होती है। Quants एक ऐसा टॉपिक है जो हर एक MBA एग्जाम में आपको देखने के लिए मिलेगा। कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं है जो Quants के बिना बनाया जा सके। तो आप इसको इंटीग्रल आप मान सकते हो आपकी MBA preparation का। उसके बाद अगर Verbal के बारे में बात करें तो Verbal में भी कैट के अंदर तो सिर्फ वीआरसी ही ज्यादा आता है, लेकिन बाकी जो Verbal का सिलेबस है उसमें आप देख सकते हो मॉड्यूल वन में वोकेबुलरी है, जिसमें आपको synonyms, antonyms, foreign words, idioms, phrases, ये सारी चीजें होती हैं। फिर Verbal एबिलिटी में analogies, fill in the blanks, jumbled sentences, para jumble, para summary, para completion, reading comprehension बहुत डाइवर्स टॉपिक्स टाइप के पूछे जाते हैं। ग्रामर आपसे बहुत सारे एग्जाम्स में पूछी जाती है और क्रिटिकल रीजनिंग भी बहुत बहुत सारे एग्जाम्स में पूछी जाती है, चाहे वो स्नैप हो, सीयूईटी पीजी हो, सी मैट हो, एनमैट हो, जैट हो, इन सब में भी पूछी जाती है। फिर अगर LRDI के बारे में बात करें तो कैट में तो एडवांस LR और एडवांस DI पूछा जाता है, लेकिन इसके अलावा Basic LR और एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग भी बहुत सारे एग्जाम्स में पूछी जाती है। एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग बहुत ज्यादा फेमस है, सीईटी एग्जाम के लिए एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग पूछी जाती है। तो यानी कि आप देख सकते हो मैक्सिमम एग्जाम्स का 60-70% सिलेबस सेम होता है, 30% थोड़ा सा वेरी करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम जीके के बारे में बात करें तो exam such as XAT, और सीमैट, इसके अंदर जीके भी पूछी जाती है, तो इन एग्जाम्स के लिए आपको जीके भी प्रिपेयर करनी है, जिसमें static GK, current GK, business awareness, ये सारी चीजें आपको आनी चाहिए। इसके अलावा ये सारी चीजें आपको वैट पीआई के टाइम पे भी काम आती है, खासकर करंट जीके और आपकी Business Awareness आपको वैट पीआई के अंदर भी काफी ज्यादा टेस्ट ये करी जाती है। तो इसके लिए फ्रेंड्स हमें क्या करना पड़ेगा, अगर Quants के बारे में बात करें तो भाई सबसे पहले तो बेसिक्स बिल्ड करने पड़ेंगे, आपको फॉर्मूले अच्छे से आने चाहिए। फिर हर एक, हर एक सब्जेक्ट के, यानी कि हर एक टॉपिक के, हर एक सब्जेक्ट के अंदर जो एक एक टॉपिक है उसके मिनिमम 100 क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने हैं हर एक लेवल ऑफ डिफिकल्टी के, 1 2 3। उसके बाद आपको टॉपिक वाइज टेस्ट देने हैं और डिफरेंट अप्रोचेस भी आपको आनी चाहिए कि शॉर्टकट मेथड के अंदर एग्जाम में कैसे सॉल्व किया जा सकता है। अगर LRDI के बारे में हम बात करें तो भाई पहले तो बेसिक्स बिल्ड करने की बहुत जरूरी है, एप्टीट्यूड आपको आना चाहिए, डेली मिनिमम 2 सेट आपको प्रैक्टिस करने हैं, पिछले 5-7 साल के कैट और जैट के पेपर्स आपको देने हैं। उसके बाद टाइमर बेस्ड टेस्ट भी आपको आना चाहिए, क्योंकि कैसे 15 से 20 मिनट के अंदर, 15 मिनट के अंदर अंदर कैसे LRDI का सेट या 10 मिनट में कैसे निपटाना है, यह टाइमर बेस्ड भी आपको सीखना पड़ेगा। उसके बाद Verbal के अंदर भी भाई बेसिक्स में रीडिंग की एक्सरसाइज चाहिए, डेली बेसिस पे न्यूज़पेपर पढ़ना है कम से कम 30-40 मिनट, एडिटोरियल पार्ट्स पढ़ने हैं, उसके बाद डेली मिनिमम 1 से 2 आरसी प्रैक्टिस करने हैं, वोकेबलरी प्रैक्टिस करनी है और टाइमर बेस्ड अप्रोच भी आपको यहाँ पे फॉलो करनी पड़ेगी। इसके लिए फ्रेंड्स हम आपको 200 डेज का एक्शन प्लान भी बना के देंगे, क्योंकि 15 जून से 30 जून तक आपकी क्या अप्रोच रहनी चाहिए कि भाई हर एक टॉपिक को आप बेसिक से एडवांस लेवल तक के लिए पढ़ लो, बुक सॉल्विंग करो, टॉपिक वाइज टेस्ट करो। उसके बाद सितंबर से अक्टूबर आप रिवीजन करो, रिवीजन करनी बहुत ज्यादा जरूरी है, सेक्शनल मॉक्स दो, फुल लेंथ मॉक्स दो। उसके बाद अक्टूबर से नवंबर के अंदर कैट रिवीजन वर्कशॉप्स आप कर सकते हो, जो कि हम करवाते हैं। उसके बाद दिसंबर टू फरवरी के अंदर आपके अब मैक्सिमम एग्जाम्स होने वाले हैं, CAT, XAT, SNAP, NMAT, CMAT, CET, SRCC, CUET, हर तरीके के एग्जाम होने वाले हैं। उसके बाद फरवरी से मार्च के अंदर आपको जीडीपीआई वैट की तैयारी करनी होगी। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या-क्या मिलने वाला है, इसके लिए हम एक-एक करके बात करते हैं। सबसे पहले आपको लाइव क्लासेस हम देने वाले हैं, जिसके अंदर 6 डेज आपकी लाइव क्लासेस होंगी 9 से 11 बजे तक। आपको 11 बुक्स का सेट आपके घर पे कोरियर कर दिया जाएगा, आपको एक पोर्टल दिया जाएगा जिसके अंदर टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे, असाइनमेंट्स होंगे, मॉक्स होंगे। आपको डाउट एंड जीडीपीआई के लिए हम वीडियोज रिकॉर्डिंग्स देंगे, डाउट फॉरम देंगे, आप जहां कितने भी डाउट्स पोस्ट कर सकते हो। और कैट रिविजन वर्कशॉप्स भी हम इसके अंदर करवाएंगे और आपको एक्शन प्लान हर एक एग्जाम का भी देंगे। तो इसी के लिए फ्रेंड्स हमने Winners batch 2024 लॉन्च कर दिया है, जो कि फिफ्टींथ जून से शुरू हो रहा है और थर्टीएथ नवंबर तक ये चलने वाला है, जिसमें लाइव ऑनलाइन नाइट क्लासेस रहने वाली है। 6 डेज अ वीक अब इसके अंदर क्लासेस होंगी, 9 से 11 में आप इसको अटेंड आपको करना होगा। लैपटॉप या फोन दोनों से आप किसी भी डिवाइस से अटेंड कर सकते हो। 1 मंथ की कैट रिवीजन वर्कशॉप जो हम अक्टूबर नवंबर में करते हैं स्पेसिफिकली फॉर कैट एग्जाम, वो भी इसके अंदर इंक्लूडेड होंगी। डेली असाइनमेंट्स आपको दिए जाएंगे, कंप्लीट स्टडी मटेरियल 11 बुक्स का सेट आपको दिया जाएगा, सारे ही लेक्चर्स की रिकॉर्डिंग मिलेगी अगर कुछ आपसे मिस हो जाता है, 24/7 आपको डाउट फॉरम मिलेगा।
आपको पोर्टल दिया जाएगा जहाँ पे आपको टॉपिक वाइज सेक्शनल मॉक्स और फुल लेंथ मॉक्स होंगे, नेशनल लेवल की टेस्ट सीरीज होगी और कैट और नॉन कैट एग्जाम्स के ऊपर भी फोकस होने वाला है। जीडीपीआई वैट की वीडियोस मिलेगी और डिटेल्ड एक्शन प्लान भी 200 दिनों का आपको मिलने वाला है। तो इस तरीके से 11 बुक्स का सेट आपके घर पे कोरियर के थ्रू भेज दिया जाता है। जब आप एनरोलमेंट करवा लेते हो तो उसके थ्रू ये कोरियर के लिए हम आपको डिस्पैच ये कर देते हैं। और पोर्टल अगर हम अपने बारे में बात करें कि पोर्टल जो हम प्रोवाइड करवाते हैं वो थर्टी फर्स्ट मार्च 2025 तक वैलिड होगा। इसके अंदर basic, moderate and advance level तक के टेस्ट होंगे, सेक्शनल मॉक्स होंगे, LRDI के, Verbal के, क्वांट के, वीकली जी के करंट अफेयर्स टेस्ट भी आपको प्रोवाइड होंगे। और ये सारे फुल लेंथ मॉक्स जिसमें 30 CAT mocks, 20 SNAP mocks, 5 XAT full length mocks, 10 NMAT के, 10 SRCC के, 12 CMAT के, 20 CET के, 5 XGMT के, 5 PGDBA के मॉक्स भी आपको मिलेंगे। तो वैसे तो फ्रेंड्स इसकी फीस थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज है, लेकिन अर्ली बर्ड ऑफर 19,999 में अवेल कर सकते हो, यानी कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज में आप इसको अवेल कर सकते हो। लेकिन ये ऑफर सिर्फ फर्स्ट 50 स्टूडेंट्स के लिए, जैसे ही ये 50 स्टूडेंट्स हो जाएंगे तो इसकी फीस इंक्रीज हो जाएगी। इसके लिए फ्रेंड्स हम क्या स्ट्रैटेजी फॉलो करने वाले हैं, पहले हम बेसिक आपको करवाएंगे जिसके अंदर बेसिक सेशंस के अंदर हम सारे टॉपिक्स को बेसिक लेवल से स्टार्ट करेंगे, उनको एडवांस लेवल तक लेके जाएंगे। फिर अक्टूबर नवंबर के महीने के अंदर हम एडवांस वर्कशॉप्स करवाने वाले हैं जो स्पेसिफिकली कैट और जैट एग्जाम्स के लिए होने वाली है। और इवैल्यूएशन के लिए आपको मॉक्स दिया जाएगा, पोर्टल दिया जाएगा और आपको टूल्स दिए जाएंगे जिससे कि आप चाहो जितना चाहो क्वेश्चन बैंक से प्रैक्टिस कर सकते हो और सारे एग्जाम्स का आपको एक डिटेल्ड प्लान भी, एक्शन प्लान भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि भाई सीक्रेट क्या है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने का, तो वो 5 स्टेप अप्रोच यही है कि अपने कॉन्सेप्ट्स बिल्ड करो, उसके ऊपर खूब सारी प्रैक्टिस करो। स्पीड बिल्डिंग होनी चाहिए कि भाई जो भी पेपर स्पीड बेस्ड है, फॉर एग्जांपल स्नैप, एनमैट, उसके अंदर आपकी अच्छी खासी स्पीड होनी चाहिए। कैट के अंदर फिर मॉक्स एंड एनालिसिस उनको देना जरूरी है। और हर एक एग्जाम का एक प्लान होता है जिसके अंदर एटलीस्ट 60-70% सिलेबस सेम होता है, लेकिन 30% को किस तरीके से ग्रूम करना है उस चीज के ऊपर आपको आना चाहिए। तो फ्रेंड्स इसके लिए हम लाइव क्लासेस जो करवाएंगे वो जूम वेबिनार के थ्रू आपको हम प्रोवाइड करवाएंगे और इस तरीके का कुछ इंटरफेस होने वाला है। और जो demo class का लिंक है वो भी हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे। तो अगर आप demo class ज्वाइन करना चाहते हो तो आप हमारे whatsapp नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। हमारा whatsapp नंबर है double nine five eight nine three double seven zero five. तो बस भाई एक बात का ध्यान रखना कि जो हमारी ये एडवांस, ये जो हमारा बैच है ये फिफ्टींथ जून से स्टार्ट हो रहा है, तो उससे पहले पहले आपको ज्वाइन कर लेना है। इस तरीके का एक्शन प्लान आपको day to day action plan मिलता है जिसके अकॉर्डिंग आपकी क्लासेस होती हैं। और अगर आप हमारा रिजल्ट भी देखना चाहो तो आप देख सकते हो कि भाई कैट 2023 का रिजल्ट 99.80, 99.65, 99.58, 99.20, 99.19, 99.34, 99.98।
98.09, 98.02 आपको कट ऑफ आपको परसेंटाइल बच्चों की देखने के लिए मिलेगी। इसके अलावा भी ये सारा रिजल्ट आपकी स्क्रीन के सामने, आप पास्ट रिजल्ट भी सारा देख सकते हो, जैट रिजल्ट भी आप देख सकते हो 99.50, 99.16, 99.69, 99.65, 99.19, 98.7 आपको सारी कट ऑफ्स आपको बच्चे ये क्लियर करते हुए दिखेंगे। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ था आज की वीडियो के अंदर, जिसके अंदर भाई कंप्लीट डिस्कशन हमने कैट के एक्शन प्लान की और Winners batch की कर ली है। अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो आप हमें whatsapp कर सकते हो, क्लास का डेमो लिंक भी आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। आप हमें ईमेल भी कर सकते हो अगर आपकी कोई क्वेरी है तो, और प्लीज हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर कनेक्ट हो जाना। और अगर आप हमारे बैच में एनरोल करना चाहते हो तो ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाएंगी। So thanks a lot, all the best, God bless you.